शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलौकिकनाथम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हमारे सनातन धर्म में हर तिथि किसी न किसी इष्ट देव को समर्पित है। इसी तरह से एकादशी की तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होती है। एकादशी के दिन अगर भगवान श्री हरि की पूजा सच्चे मन, श्रद्धा और लगन के साथ की जाए तो जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। कहते हैं कि कभी भी बिना भगवान की भक्ति के सफलता भी प्राप्त नहीं होती। जिस समय परेशानियां, हमारा दुख हमें घेरता है, उस समय हम अपने दुख की घड़ी में सबसे पहले अपने भगवान को, अपने आराध्य देवी देवता को ही याद करते हैं। ऐसे में अगर आप भी अपने जीवन से हर तरह की परेशानियों को, हर दुख को दूर करना चाहते हैं तो एकादशी के दिन अगर संभव हो तो भगवान विष्णु की पूजा करके उपवास रखना चाहिए और व्रत की कथा को पढ़ना या सुनना चाहिए। अगर आप उपवास ना भी रख सकें तो एकादशी के कुछ नियमों का पालन करते हुए आपको इस दिन श्रद्धा के साथ सच्चे मन से व्रत की कथा पढ़नी या सुननी चाहिए। ऐसा करने से भी भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। एकादशी के दिन चावल का पूर्णतया निषेध होता है, यानी कि इस दिन चावल का सेवन नहीं किया जाना चाहिए, चावल से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, तुलसी दल नहीं तोड़ने चाहिए, किसी भी प्रकार की वनस्पति को एकादशी के दिन तोड़ना पाप माना जाता है। साथ ही तुलसी जी में जल अर्पित नहीं किया जाता है। एकादशी के दिन घर में शुद्ध सात्विक भोजन बनना चाहिए। एकादशी के दिन नाखून बाल आदि काटने से बचना चाहिए, हर प्रकार के जुए से बचना चाहिए, नशे आदि से दूर रहना चाहिए। इस दिन ऐसा कोई भी काम ना करें जिससे कि भगवान विष्णु नाराज हो जाएं, उनके क्रोध का सामना करना पड़े। इस दिन सभी से प्रेम से बोलें, किसी की निंदा, बुराई, चुगली आदि काम ना करें, किसी तरह की जीव हत्या ना करें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ योगिनी एकादशी की कथा, जो कि आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी है। एकादशी के दिन अगर आप उपवास रखें तो अच्छा है, नहीं तो सुबह के समय भगवान विष्णु की पूजा पीले फल, पीले फूलों से करके भगवान विष्णु को भोग में तुलसी दल अर्पित करने के साथ ही धूप दीपक जलाने के साथ ही आपको मंत्रों का जाप करना चाहिए और व्रत की कथा पढ़नी या सुननी चाहिए। आज योगिनी एकादशी की जिस कथा का वर्णन आप सुनने वाले हैं, उस कथा का महात्म्य स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने अपने श्रीमुख से धर्मराज युधिष्ठिर को बताया था। धर्मराज युधिष्ठिर समय समय पर भगवान कृष्ण से एकादशी व्रतों का महात्म्य पूछते रहते हैं और खुद भी वे एकादशी का व्रत करते हैं। एकादशी के पुण्य प्रभाव से ही धर्मराज युधिष्ठिर को अंत में स्वर्गलोक की प्राप्ति हुई थी। तो आइए रिस्पांड करते हैं योगिनी एकादशी की कथा का। पूजा विधि, शुभ मुहूर्त और पारण की जानकारी हमारे चैनल पर पहले से ही अपलोड है। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं।
पौराणिक कथा के अनुसार महाभारत काल के समय की बात है। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान वासुदेव से कहा, हे त्रिलोकीनाथ, मैंने ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी की कथा सुनी। अब आप कृपा करके आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा भी सुनाइए। इस एकादशी का नाम तथा महात्म्य क्या है, सो आप मुझे विस्तार पूर्वक बताइए। भगवान कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर के प्रश्न का उत्तर देते हुए इस प्रकार कहा, हे पांडुपुत्र, आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम योगिनी एकादशी है। इस दिन व्रत रखने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और इतना ही नहीं धर्मराज, यह व्रत इस लोक में भोग तथा परलोक में मुक्ति देने वाला है। हे धर्मराज, ये एकादशी तीनों लोकों में प्रसिद्ध है। इस दिन व्रत रखने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। धर्मराज, अब मैं तुम्हें पुराणों में वर्णित योगिनी एकादशी की कथा सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक श्रवण करो। कुबेर नाम के एक राजा अलकापुरी नाम की नगरी में राज्य करते थे। वह बहुत शिव भक्त थे। उनका हेममाली नाम का एक यक्ष सेवक था जो पूजा के लिए फूल लाया करता था। हेममाली की विशालाक्षी नाम की अति सुंदर पत्नी थी। एक दिन वह मानसरोवर से पुष्प लेकर आया, किंतु कामासक्त होने के कारण पुष्पों को रखकर अपनी पत्नी के साथ रमण करने लगा। इस भोग विलास में समय बीता और सुबह से दोपहर हो गई। उधर हेममाली की राह देखते देखते जब राजा कुबेर को दोपहर हो गई तो उसका क्रोध भी बढ़ गया। उसने अपने सेवकों को आज्ञा दी कि जाकर तुम लोग पता लगाओ कि हेममाली अभी तक पुष्प लेकर क्यों नहीं आया। सेवक पता लगाकर वापस आए और राजा को बताया कि राजन, वह हेममाली तो अपनी पत्नी के साथ रमण कर रहा है। इस बात को सुनकर राजा कुबेर ने हेममाली को बुलाने की आज्ञा दी। डर से कांपता हुआ हेममाली राजा के सामने उपस्थित था। उसे देखकर कुबेर को बहुत क्रोध आया और उसके क्रोध के मारे होठ फड़फड़ाने लगे। क्रोधित हुए राजा ने कहा, अरे अधम, तूने मेरे परम पूजनीय देवों के भी देव भगवान शिव का अपमान किया है। मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू पत्नी के वियोग में तड़पेगा, साथ ही मृत्युलोक में जाकर कोढ़ी का जीवन व्यतीत करेगा। कुबेर के श्राप से वह तत्क्षण स्वर्ग से पृथ्वी लोक पर आ गिरा और कोढ़ी हो गया, साथ ही अपनी पत्नी से भी बिछुड़ गया। मृत्युलोक में आकर उसने अनेक भयंकर कष्ट भोगे, मगर भगवान शिव की कृपा से उसकी बुद्धि मलिन नहीं हुई और उसे अपने पूर्व जन्म की भी सुध रही। अनेक कष्टों को भोगता हुआ तथा अपने पूर्व जन्म के कुकर्मों को याद करता हुआ हेममाली हिमालय पर्वत की ओर चल पड़ा। चलते चलते वह मार्कंडेय ऋषि के आश्रम में जा पहुंचा। वह ऋषि बहुत ही वृद्ध और महान तपस्वी थे। वह दूसरे ब्रह्मा के समान जान पड़ते थे और उनका वह आश्रम ब्रह्मा जी की सभा के समान शोभा दे रहा था।
ऋषि को देखकर हेममाली वहां पहुंचा और उन्हें प्रणाम करके उनके चरणों में आ गिरा। हेममाली को दुखी देखकर मार्कंडेय ऋषि ने पूछा, तूने कौन से निकृष्ट कर्म किए हैं जिससे तू कोढ़ी हुआ और ये भयानक कष्ट भोग रहा है? महर्षि की बात सुनकर हेममाली ने अपनी व्यथा महर्षि को बतानी शुरू कर दी और कहने लगा, हे मुनिश्रेष्ठ, मैं राजा कुबेर का अनुचर था। मेरा नाम हेममाली है। मैं रोजाना मानसरोवर से फूल लाकर भगवान शिव की पूजा के समय कुबेर को दिया करता था, मगर एक दिन पत्नी के सुख में फंस जाने की वजह से मुझे समय का ज्ञान ही नहीं रहा और दोपहर तक मैं वह फूल कुबेर तक नहीं पहुंचा पाया। तब राजा कुबेर ने मुझे श्राप दे डाला कि तू अपनी पत्नी का वियोग झेलेगा और मृत्युलोक में जाकर कोढ़ी बनकर दुख भोगेगा। हे महर्षि, इसी वजह से मैं कोढ़ी हो गया हूँ तथा पृथ्वी पर आकर इस भयंकर कष्ट को भोग रहा हूँ। हे मुनिवर, अब आप ही कृपा करके कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मुझे इस रोग से मुक्ति हो सके। मार्कंडेय ऋषि ने हेममाली की दशा देखकर उससे कहा, हे हेममाली, तूने मेरे सम्मुख सत्य वचन कहे हैं, इसलिए मैं तेरे उद्धार के लिए एक व्रत बताता हूँ। अगर तू आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की योगिनी नामक एकादशी का विधान पूर्वक व्रत करेगा तो तेरे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे और तुझे इस रोग से भी मुक्ति मिल जाएगी। महर्षि के वचन सुनकर हेममाली अत्यंत प्रसन्न हुआ। उसने मुनि का धन्यवाद करते हुए उन्हें प्रणाम किया और उनके वचनों के अनुसार योगिनी एकादशी का व्रत विधि विधान से किया। इस व्रत के प्रभाव से अपने स्वरूप में वह वापस आ गया और अपनी पत्नी के साथ सुखपूर्वक रहने लगा। इस प्रकार योगिनी एकादशी का महात्म्य बताकर भगवान श्री कृष्ण धर्मराज से कहते हैं, हे धर्मराज, इस योगिनी एकादशी की कथा का फल अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने के बराबर है। इस दिन व्रत रखने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, साथ ही मोक्ष प्राप्त करके ऐसा भक्त स्वर्ग का अधिकारी हो जाता है। एकादशी की इस पावन कथा को सुनते समय अपने हाथ में पीला फूल रखें और उसके बाद कथा समाप्ति के साथ ही श्रद्धा और विश्वास के साथ ये फूल भगवान विष्णु के चरणों में अर्पित कर देना चाहिए। आपकी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए भगवान श्री हरि से प्रार्थना करनी चाहिए। भगवान श्री हरि आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण करते हैं। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये कथा पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, हो सके तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। साथ ही आप हमारे चैनल पर आषाढ़ मास महात्म्य की कथाएं भी हर दिन सुन सकते हैं।